आज घर में सभी की डिमांड थी कि कुछ स्पेशल सा बने और टेस्टी भी हो, साथ ही हेल्दी भी हो और जल्दी भी बने। तो फिर क्या था, मैं किचन में गई और साथ ही मैंने बनाई एक बहुत ही प्यारी सी चटनी। तो एक ही चटनी से दो चटनियाँ हम बनाएंगे। तो इसके लिए आपको चाहिए गुथा हुआ आटा, जो सभी के यहाँ होता ही है। तो किचन में गुथा हुआ आटा रखा था और ये रोटी का आटा था, थोड़ा सा ये गीला है तो इसे मैं थोड़ा सा सूखा आटा डाल के थोड़ा सा इसे मैं मैश करूँगी ताकि ये थोड़ा सा हार्ड हो जाए। तो जैसा हम आटा बनाते हैं पराठे के लिए, हमें सेम वैसे ही आटा चाहिए। और अगर आपके पास आटा गुथा हुआ नहीं है तो आप आटा गूँथ के भी ये रेसिपी बना सकते हैं। और इस आटे में नमक वगैरह कुछ भी नहीं पड़ा है, ना ही तेल पड़ा है। तो आटे को हम चिकना करेंगे और हमें दो लोइयाँ इस तरह से बना लेनी है और थोड़ा सा सूखा आटा हम इस पर लगाएंगे और इसे हम बेल लेंगे। तो फ्रेंड्स, आप ये वीडियो कहाँ से देख रहे हैं कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं ताकि मैं आपको भी thank you बोल सकूं। और इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और इसकी हमें इस तरह से बड़ी सी रोटी बेलनी है और रोटी बेलने के बाद हमें इसे छोटे से ग्लास से या फिर कोई कटोरी हो उससे हमें इसे कट कर लेना है। इसकी हमें छोटी-छोटी सी इस तरह से पूड़ियाँ बना लेनी हैं और इसी तरह से मैंने सारी बना ली हैं। तो फ्रेंड्स, आप इस नाश्ते को बनाकर स्टोर भी कर सकते हैं। कैसे करना है वो मैं आपको आगे बताऊंगी। तो अब हम इन्हें इस तरह से सेक लेते हैं। तो आप आयरन का तवा लें या फिर इस तरह से नॉन स्टिक तवे पे आप इसे सेक लीजिए। तो सारी हम डाल देते हैं, छोटी-छोटी होती हैं तो ढेर सारी तवे पे आ जाती हैं। और जब यहाँ पे एक साइड से थोड़ी सी सिक जाएंगी तब हम इन्हें पलट देंगे। और आपको तवा है बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, लो टू मीडियम हीट पे ही हमें इन्हें सेकना है। तो हम इन्हें बहुत ज़्यादा नहीं सेकना है, जब एक साइड ये सीख जाएँ तो हम इन्हें पलट के दूसरी तरफ भी सेक लेंगे। और इनको सेकने में घी या तेल की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं होती है। और देखिए इतनी सारी ये सीख चुकी हैं। तो कभी भी सब्जी रोटी खाने का मन नहीं है तो आप ये नाश्ता बनाएं, सब्जी रोटी का भी काम करेगा ये नाश्ता और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी होगा। तो अभी आपको लेने हैं यहाँ पे उबले हुए आलू, और उबले आलू आपको तीन या चार लेने हैं, जैसे भी आप रेसिपी बनाना चाहते हैं। तो अभी इनको हम मैश कर लेंगे और उबले आलू को आप गरम-गरम ही मैश करें, वरना ये मैश नहीं होंगे और इसमें गुठलियाँ बन जाएंगी। तो मैंने इन्हें मैश कर लिया है। अब इसमें डाल देते हैं हम ग्रीन वाला प्याज। जो ग्रीन प्याज में जो वाइट प्याज होता है ना, वो वाला मैंने पार्ट लिया है और ग्रीन वाला भी मैं इसमें डाल दूँगी कट करके, क्योंकि आजकल मार्केट में ये हरा वाला प्याज आ रहा है, तो आप इसका भी यूज कर सकते हैं। और अगर आपके पास ये नहीं है तो आप जो प्याज हम सब्जी में डालते हैं ना, वो भी डाल सकते हैं बारीक काट के।
तो करीब चौथाई टीस्पून मैंने डाला है गरम मसाला। साथ में ही हम डाल देते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। थोड़ा सा तीखा चटपटा बने उसके लिए हम इसमें डाल देते हैं चाट मसाला और थोड़ा सा रेड चिली पाउडर। आप यहाँ पे चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं, यानी कि कुटी हुई लाल मिर्च। और बच्चों के लिए आप बना रहे हैं तो आप लाल मिर्च की जगह काली मिर्च का पाउडर भी इसमें डाल सकते हैं। और मैंने यहाँ पे एक ग्रीन चिल्ली डाल दी है और हरा धनिया। और अब हम इसको मिक्स कर लेते हैं। ये स्टफिंग बहुत ही ज़्यादा तीखी चटपटी बनी है। तो आज की रेसिपी एकदम नई है। पूरी रेसिपी को आप ध्यान से देखें और रेसिपी तभी आप फॉलो करें। तो अभी हम यहाँ पे एक पैन लेंगे और इसमें मैंने डाला है करीब आधा चम्मच कुकिंग ऑयल। इसमें डाल देते हैं दो से तीन लाल मिर्चें और साथ ही जीरा डाल देंगे और करीब एक बड़ा चम्मच डाला है इसमें चना दाल। और यहाँ पे आप हीट को लो रखें वरना दाल बिल्कुल जलनी नहीं चाहिए, दाल थोड़ी सी रोस्ट हो जाए। तो इसी के साथ आप इसमें थोड़ी सी उड़द दाल भी डाल सकते हैं, यानी कि धुली हुई बिना छिलके वाली जो उड़द दाल होती है ना वो डाल सकते हैं। तो मैंने करीब इसको तीस सेकेंड्स के लिए भुना है। फिर हम इसमें डाल देते हैं करीब तीन चम्मच पीनट और साथ ही मैंने यहाँ पे लिया है नारियल। तो ये सूखा वाला नारियल है, इसको मैंने टुकड़ों में कट करके इसमें ऐड किया है। और इसमें डाल दीजिए करी पत्ता। अगर आपके पास फ्रेश करी पत्ता है वो डाल सकते हैं, मेरे पास ये ड्राई है। और इसको हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे और इसी के साथ हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा खजूर। तो खजूर की जगह आप इसमें थोड़ी सी इमली भी ऐड कर सकते हैं। और मेरे पास खजूर था तो मैंने खजूर ऐड कर दिया है। इमली से थोड़ा खट्टापन आता है और खजूर से थोड़ा सा मीठा, तो आपको जो पसंद है आप इसमें डाल सकते हैं। थोड़ा सा इसको फ्राई कर लेंगे और जब ये ठंडा हो जाएगा ना तो हम इसको ग्राइंडर जार में ऐड करेंगे और जब ये ठंडा हो जाए तभी आप इसको ग्राइंड करें। इसके साथ ही हम इसमें कुछ और चीज़ें भी ऐड करेंगे ताकि चटनी हमारी बहुत ही टेस्टी बने। तो अब इसमें हम ऐड करेंगे नमक और थोड़ा सा इसमें हम पानी ऐड करेंगे क्योंकि ऐसे ये ग्राइंड नहीं होगी। तो पानी आपको जितना ऐड करना पड़े आप इसमें डाल सकते हैं। और इसे देखिए मैंने इस तरह से ग्राइंड कर लिया है। तो आज की चटनी हम दो तरह से बनाएंगे और आधी चटनी हम इस बाउल में निकाल लेंगे और जो आधी इसमें बची हुई है ना इसको हम अलग तरीके से बनाएंगे। तो इसको हम अभी साइड में रखते हैं और इस ग्राइंडर जार में हम ऐड करेंगे हरे प्याज के पत्ते। साथ ही यहाँ पे एक टमाटर लिया है मैंने, आप चाहें तो आप इसमें लहसुन की पत्ती या फिर लहसुन भी ऐड कर सकते हैं और इसे हमें ग्राइंड कर लेना है। अगर आपको चटनी में लहसुन डालना है तो आप लहसुन को, जब मैंने सारी चीज़ें फ्राई की थी ना उस समय लहसुन को भी आप थोड़ा सा फ्राई कर सकते हैं। तो दोनों चटनियाँ हमारी बनके तैयार हैं और इन चटनियों को आप स्टोर भी कर सकते हैं। तो अभी हम लगाएंगे इसमें तड़का।
तो थोड़ा सा तेल गरम कर लीजिए, इसमें राई और करी पत्ता, साथ ही एक सूखी लाल मिर्च ली है, थोड़ा सा मैंने लिया है मिर्च पाउडर और हींग। तो इन सारी चीज़ों को थोड़ा सा क्रैकल कर लेंगे और ये जले ना, इतना आप ध्यान रखें और ये तड़का जाएगा हमारी चटनी में। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे पीली वाली सरसों का यूज किया है, आपके पास काली वाली सरसों है या फिर काली वाली राई है, उसका भी यूज आप कर सकते हैं तड़के में। तो लीजिए, बहुत ही टेस्टी हमारी दोनों चटनियाँ बनी हैं और इन्हें आप फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं और इस चटनी को आप इडली, डोसा या फिर किसी भी स्नैक्स के साथ इंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पे। तो यहाँ पे मैंने लिया है करीब आधा कप बेसन। बेसन में डाल देते हैं थोड़ी सी हींग, लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा चाट मसाला और करीब एक से दो पिंच हल्दी पाउडर और थोड़ा सा इसमें डाल देते हैं नमक। तो अब इसमें ऐड करेंगे हरा धनिया और इसमें हम हरी मिर्च नहीं ऐड करेंगे, आप चाहें तो आप इसमें डाल सकते हैं। और इसमें अब हम थोड़ा-थोड़ा डालते हैं पानी, थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के हम इसका एक बैटर बना लेंगे। तो फ्रेंड्स, आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। साथ ही अगर आप ये वीडियो फेसबुक पे देख रहे हैं तो प्लीज़ फेसबुक पेज को भी फॉलो कर लें। फ्रेंड्स, मेरी पिछली वीडियो का thank you जाता है प्रकाश पंत जी बीकानेर से हैं, गुजरात से हैं प्रतिमा पटेल, कानू जी हैं इंदौर से, कामिनी निगम जी हैं कानपुर से और उड़ीसा से हैं Pravashini Das ji. Thank you so much all of you. तो देखिए यहाँ पे मैंने इस बैटर को विस्कर से मिक्स कर दिया है ताकि इसमें लम्स ना बने, लम्स फ्री हमारा बैटर होना चाहिए। और इसकी कंसिस्टेंसी आप देख लीजिए, इस तरह से होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखना है, ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ा। तो बैटर हमारा तैयार है। तो यहाँ पे देखिए छोटी-छोटी जो रोटियाँ मैंने बनाई थी वो भी ठंडी हो चुकी हैं और इन्हें आप अच्छे से ठंडा कर लीजिए, तभी आपको आगे का प्रोसेस करना है, ये आप ध्यान में रखें। तो अभी हमें क्या करना है, जो स्टफिंग बनाई थी ना उसको हम अच्छे से इस पर स्प्रेड कर देंगे। बहुत अच्छे से हमें इस पर लगा देना है, कंजूसी बिल्कुल नहीं करनी है, भर भर के हमें इसे लगाना है, तभी ये नाश्ता है बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो बस यहाँ पे मैंने देखिए इस तरह से लगा दिया है और सभी पे हमें इस तरह से स्टफिंग अपनी लगा लेनी है। तो मैंने इस तरह से लगा ली है, देख रहे हैं। तो अब आपको इसको बनाकर आप किसी जिपलॉक बैग में या फिर किसी आप डिब्बे में भर के आप इसको फ्रिज में रख सकते हैं और जब भी आपका मन है तो आप इसे आगे का प्रोसेस करें और इसे एंजॉय करें। तो आप इसे आठ से दस घंटे के लिए स्टोर कर सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं, क्योंकि ये जो रोटियां हैं ना बहुत टाइट हो जाएंगी। तो अभी हम एक नाश्ते को उठाएंगे और इसे हम बेसन के बैटर में डीप करेंगे और कढ़ाई में मैंने तेल गरम कर लिया है और इसमें आप डाल दीजिए। तो जो स्टफिंग वाला पार्ट है ना उसे हम नीचे की साइड रखेंगे, यानी कि वही ऑयल में जाना चाहिए। तो इस तरह से मैं सारे नाश्ते को इसमें डाल दूंगी।
तो इसे आप एक दूसरे तरीके से भी बना सकते हैं जो बहुत ही मज़ेदार है। तो मैं इसे अलटते पलटते हुए फ्राई कर लूँगी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको हाई टू मीडियम हीट पे इसे फ्राई करना है। और आप सभी से फिर से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही बेल को ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको मेरी हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको इन्हें इस तरह से ही फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करना है और आपको इन्हें लो हीट पे बिल्कुल भी नहीं फ्राई करना है, वरना ये सौगी हो जाएंगे और तेल को एब्जॉर्ब कर लेंगे। तो देखिए बहुत ही क्रिस्पी बने हैं। अब मैं आपको बताती हूँ दूसरा तरीका। तो आपको दो इस तरह से एक ही साथ चिपका देने हैं, जैसे हम बर्गर बनाते हैं ना उस तरह से। और फिर इन्हें हमें बेसन के बैटर में डिप करना है और बस इन्हें हमें गरम तेल में छोड़ देना है। तो ये जो बर्गर के जैसा बना है ना, ये बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लग रहा था मुझे तो, क्योंकि इसमें डबल स्टफिंग है। और ये देखिए, ये तो क्रैक हो गए हैं और ये वाला मैंने ही खाया था, सच में बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी लगे थे। तो चलिए इन्हें हम निकाल लेते हैं। ये गोल्डन हो गए हैं, इससे ज़्यादा हमें डार्क नहीं करना है। अब हम प्लेटिंग करेंगे। तो फ्रेंड्स, आप इस रेसिपी का क्या नाम देंगे कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं। और जब गुथा हुआ आटा रखा हो और बॉयल्ड आलू हो तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, क्योंकि इसमें आटा भी है और आलू भी है और चटनी तो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनी है। तो बनाकर आप स्टोर भी कर सकते हैं। कभी भी ऐसा हो कि रोटी सब्जी खाने का मन नहीं है तो आप एक बार इसे ट्राई करके देखें, फिर आप मुझे याद करेंगे। मेरे घर में जब ये खाया सभी ने तो बहुत ही खुश हो गए सब। तो ज़रूर ट्राई करें। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.